हेलो दोस्तों, आई होप आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये वीडियो होने वाला है जो वृद्ध पेंशन अवस्था वाली जो पेंशन मिलती है उसके ऊपर ये वीडियो होने वाला है। जैसा कि आप सभी को पता है, वृद्ध पेंशन अवस्था जो पेंशन वाली योजना है वो काफ़ी टाइम से, लॉन्ग टाइम से चलती आ रही है और सभी को पेंशन मिलती है। पेंशन किन किन को मिलती है? जो महिलाओं की उम्र तो सत्तावन साल और जो जेंट्स की है वो है अट्ठावन साल। तो जो इस कैटेगरी में आ जाते हैं उनकी पेंशन का एक फॉर्म भरना पड़ता है और उसके बाद में उनके पेंशन आने लगती है। अभी फ़िलहाल में हर मंथ हज़ार रुपये दिए जाते हैं वृद्ध पेंशन अवस्था में। तो ये जिनकी पेंशन आ रही है उसमें काफ़ी ज़्यादा समस्या आ रही है। अब वो समस्या क्यों आ रही है वो भी मैं बात कर लेता हूँ। समस्या इसलिए आ रही है क्योंकि पहले लोग बाग अपनी डेट ऑफ बर्थ बढ़ा के और पेंशन ले लेते थे, अपनी पेंशन स्टार्ट कर लेते थे, तो उसको लेकर एक सख्ती बरती गई है और काफ़ी ज़्यादा नियम को स्ट्रिक्ट किया गया है। जैसा कि जन आधार में आप सभी को पता है अभी केवाईसी हो रही है। केवाईसी होने का कारण यही है, जैसे मैंने पिछले वीडियोस में भी बोला है कि आपकी जो डिटेल आधार कार्ड में है वो सेम डिटेल जन आधार में चढ़ जाती है जब आप केवाईसी कर देते हो। फिर आप जन आधार में अपनी डेट ऑफ बर्थ, अपनी फ़ोटो और अपनी नाम, इनको आप कभी भी चेंज नहीं कर पाते हो। जब केवाईसी हो जाती है तो इनमें चेंजेस करने का कोई भी ऑप्शन आपके पास नहीं बचता है। अब बात कर लेते हैं कि इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाला हूं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं, अगर आपकी पेंशन भी नहीं आ रही है, आपका पेंशन सत्यापन नहीं हो रहा है, जो वार्षिक सत्यापन होता है हर साल में एक बार सत्यापन करवाया जाता है कि भाई ये व्यक्ति जीवित है और अभी इसकी पेंशन चालू रहनी चाहिए, इस कंडीशन में ये पेंशन सत्यापन किया जाता है। तो अभी फ़िलहाल में एक एरर देखने को मिल रहा है जो आप साइड में देख सकते हो। जब भी आप सत्यापन करते हो तो ये एरर आपके सामने आता है। अब इस एरर को कैसे सॉल्व किया जाएगा, कैसे आपको सॉल्व करना है या कस्टमर को क्या बोलना है तब जाके ये सॉल्व होगा, वो सारी बात करने वाले हैं। तो वीडियो को डिटेल से आप देखिए, पूरा देखिए, ताकि आपको वीडियो में जो चीज़ मैं समझा रहा हूँ वो आपको समझ में आ जाए और आप कस्टमर को सेटिस्फाई कर पाओ। तो इस वीडियो में यही बात करने वाले हैं। तो अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको मिलते रहें। और जो नोटिफिकेशन वाली बेल है उस पर ऑल पे क्लिक कर दीजिए, जब भी मैं वीडियो लाऊं नया आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो अब चलिए वीडियो की बात कर लेते हैं। जिनका पेंशन सत्यापन नहीं हो रहा है, एरर आपको देखने को मिल रहा है, तो सबसे पहले आपको करना क्या होगा, केवाईसी करनी होगी जन आधार की। इस पे आपको अगर वीडियो देखना है तो ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है केवाईसी के ऊपर, वो वीडियो आप जाकर देख सकते हो, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आई बटन में भी आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप जाके देख सकते हो। तो सबसे पहले आपको बंदे की केवाईसी करनी होगी, जितने भी जन आधार में मेंबर हैं उन सब की केवाईसी करनी होगी। केवाईसी करने से पहले ध्यान रखना है कि उनके आधार कार्ड में सारी डिटेल सही होनी चाहिए, डेट ऑफ बर्थ और अपना नाम वगैरह सारी चीज़ सही होनी चाहिए। अगले को आपको बता देना है कि अगर केवाईसी हो जाती है तो उसके बाद में आपका जो डेटा है वो चेंज नहीं कर पाओगे जन आधार में, ठीक है। तो ये चीज़ रहने वाली है, ये आपको कस्टमर को बोल के उसकी केवाईसी करनी है। और केवाईसी करने के बाद में आपको 10 से 15 दिन वेट करना होगा। 10 से 15 दिन के अंदर वो, अ, केवाईसी है वो अपडेट हो जाती है, आगे से अपडेट कर दी जाती है। 10 से 15 दिन का टाइम लगता है उसको केवाईसी को अपडेट होने में, इसलिए 10 से 15 दिन आपको वेट करना है। वेट करने के बाद में आपको जो पेंशन धारक है उसका आधार कार्ड, जन आधार कार्ड, PPO नंबर, ये सारे कागज़ लेकर उसे पंचायत समिति, अगर पंचायत समिति नहीं लगता है तो आपको यहाँ पे पेंशनर ऑफिस में जाना होगा। वहाँ पे जाके ये चीज़ें आपको सबमिट कराना है। फिर 10 से 15 दिन आपको वेट करना है। वेट करने के बाद में आपको सत्यापन कराना होगा, तब जाकर आपका सत्यापन हो जाएगा। 99% है कि आपका सत्यापन हो जाएगा और आपकी पेंशन चालू हो जाएगी। लेकिन इसमें सारी चीज़ों में एक सबसे बड़ी बात है कि आप अगर केवाईसी कर रहे हो और पेंशनर की अगर आधार कार्ड में अलग डेट ऑफ बर्थ है और पेंशन वाले कागज़ में अलग डेट ऑफ बर्थ है, तो आपको आधार कार्ड में वो डेट ऑफ बर्थ चेंज करा लेनी है। और अगर केवाईसी कर देते हो अलग-अलग मिसमैच वाली में, तो आपका पेंशन कभी भी नहीं आएगा, रुक जाएगा और उसमें काफ़ी ज़्यादा आपको समस्या खड़ी हो जाएगी। उस पर भी एक सेपरेट वीडियो मैं बना के दूंगा ताकि आप ये गलती ना करें। और गलती करने से पहले मैं आपको पहले ही सतर्क कर रहा हूँ इस चीज़ में कि आप ऐसी गलती ना करें। अगर ऐसी गलती हो जाएगी तो पेंशनर की पेंशन रुक जाएगी और वो उसके लिए काफ़ी भागदौड़ करने पे भी हो सकता है कि वो चालू नहीं हो। तो आई होप आपको ये वीडियो समझ में आया होगा, सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी, हेल्पफुल लगा होगा। अगर हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ दोस्तों लाइक करें, शेयर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर कर दीजिए ताकि सभी को ये नॉलेज मिल पाए और कोई भी emitra धारक या फिर सेल्फ कोई भी ये गलती ना करे। अगर ये गलती हो जाती है तो फिर कुछ भी इसमें नहीं हो पाएगा सुधार। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।